अपने गढ़ में वर्चस्व कायम रखने के लिए samajwadiparty ने राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav की पत्नी डिंपल यादव को प्रत्याशी घोषित किया है। मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद उपचुनाव में डिंपल यादव को मैदान में उतारा गया था, तब उन्होंने बड़ी जीत हासिल की थी। अब आगामी चुनाव के लिए भी पार्टी उन पर ही भरोसा जता रही है। मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र को सपा का गढ़ माना जाता है। उन्नीस सौ छियानवे के बाद इस सीट पर सपा का कब्जा रहा है। स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव ने वहां से पांच बार वो सांसद रह चुके हैं। वर्ष 2022 में मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद उपचुनाव में पार्टी ने डिंपल यादव को मैदान में उतारा था। उस चुनाव में भाजपा से रघुराज सिंह शाह के प्रत्याशी रहे। वह चुनाव मैनपुरी के इतिहास का सबसे जबरदस्त प्रचार अभियान वाला चुनाव माना जाता है। सपा की ओर से पूरे सैफई परिवार के साथ प्रदेश भर विधायक और पूर्व जनप्रतिनिधि वोट मांगने उतरे थे। इसमें भाजपा ने पूरी ताकत झोंक दी थी। उस चुनाव में डिंपल यादव ने दो दशमलव अट्ठासी लाख वोटों के बड़े अंतर से भाजपा प्रत्याशी को पराजित कर दिया था। डिंपल यादव ने पहली बार वर्ष 2009 में फिरोजाबाद लोकसभा सीट से उपचुनाव में लड़ी हुई थी, तब कांग्रेस प्रत्याशी राज बब्बर ने उनको पराजित किया था। इसके बाद वर्ष 2014 के लोकसभा चुनाव में वह कन्नौज की सीट से सांसद बनी। वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में उनको कन्नौज सीट पर हार का सामना करना पड़ा। आगामी चुनाव के लिए डिंपल यादव को दोबारा प्रत्याशी बनाने की बात पूर्व में कई बार सपा के मंचों से कही गई थी। मंगलवार को जारी सूची में एक बार फिर से अधिकृत मुहर लग गई है। प्रत्याशी घोषित होते ही जिले में राजनीतिक हलचल तेज हो गई है। वहीं वर्ष 2022 में उपचुनाव जीतकर डिंपल यादव मैनपुरी की पहली महिला सांसद बनी थी। उसके बाद उन्होंने कई चुनाव में महिला प्रत्याशी मैदान में उतारा, परंतु कोई जीत दहलीज पर नहीं पहुंच सकी थी।